राम राम दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही गंभीर मुद्दे पे बात करना चाहता हूँ। आज का मुद्दा है psychological warfare. हम भारत के लोग इस वारफेयर में बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हैं। बस हमारे दुश्मन को हमारी कमी पता होनी चाहिए, वो हमसे कुछ भी करवा सकता है। मैं इंडिया और चाइना के वार की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इस देश के अंदर चल रही बात कर रहा हूँ। आज आप सबने, आज क्या, मैं तो एक हफ़्ते से देख रहा हूँ, वो हाथरस की घटना को मैं फॉलो कर रहा हूँ। उसमें बेचारी एक लड़की को चार लड़कों ने बहुत ही ब्रूटल वे से मर्डर कर दिया है। लेकिन ये जो ऑपोजिशन है, इसको चाहिए था अपना एक पॉलिटिकल मुद्दा। ये उस लड़की के शव के ऊपर अपनी रोटियाँ सेकने में लगे हुए हैं। इसके लिए उन्होंने हमारा इमोशनल एंगल को पकड़ा है। वो एंगल था कि जो हमारे अंदर रेपिस्ट के लिए एक बहुत बड़ा गुस्सा है। तो उन्होंने इस न्यूज़ को चलाया ही ऐसे कि एक रेप विक्टिम बोल के, जबकि उस लड़की की एमआर रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट कहती है कि उसके साथ सेक्सुअल असॉल्ट नहीं हुआ है। लेकिन फिर भी ये कोई क्राइम कम नहीं रह जाता। ब्रूटल मर्डर वैसे भी रेप से एक बहुत बड़ा क्राइम है। इन्होंने ये रेप बीच में सिर्फ इसीलिए इंट्रोड्यूस किया ताकि ये अपनी राजनीतिक रोटियाँ सेक सके और एक देश की छवि को ख़राब किया जा सके। और इनको पता था अगर सिर्फ मर्डर पे इतना शोर करते तो हम हम शायद इतना सपोर्ट ना करते, इसीलिए इन्होंने साथ में रेप जोड़ दिया इसमें। सोचने की सबसे बड़ी बात ये है, एक लड़की को चार लड़कों ने मिलके मार दिया, ये बड़ा गुनाह है या चार बंदों ने उसके साथ रेप किया? रेप किया भी बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन जब उसको जान से ही मार दिया और वो भी कोई सिंपल वे से नहीं, बहुत ही ब्रूटली मारा है, इससे ऊपर का तो क्राइम हो, हो ही नहीं सकता। और उन चारों लड़कों को कैपिटल पनिशमेंट मिलनी चाहिए, उन चारों लड़कों को फांसी पे लटका देना चाहिए। लेकिन आज ये video पे मेन मुद्दा साइकोलॉजिकल वॉर का है। उन्होंने कैसे हमारी साइकोलॉजी के साथ खेला, उन्होंने उनको हमारी कमज़ोरी पता थी कि हम हमारे अंदर रेपिस्ट के लिए बहुत गुस्सा भरा हुआ है। निर्भया हुआ, उसके बाद वो हैदराबाद में वो डॉक्टरनी को का केस हुआ, वो एक उन्होंने देखा कि वो एक गुस्सा है लोगों में और उन्होंने हमारा ही गुस्सा हमारे इमोशंस के साथ खेल के उन्होंने हमारे गुस्से को ही यूज़ किया।
जब मेडिकल रिपोर्ट आने से उनका प्रोपेगेंडा फेल हुआ तो उन्होंने अपनी गलती मानने की जगह पे पुलिस पे, प्रशासन पे और पब्लिक की तरफ से एक दबाव बनवाया गया कि वो उस एफआईआर में आर्टिकल 376 रेप का आर्टिकल जोड़ा जाए। अब उसको जोड़ने का नुकसान क्या होगा? जो क्रिमिनल पक्ष के वकील है वो सीधा ही कोर्ट में जाके ये बात बोलेंगे कि ये एफआईआर और ये इन्वेस्टिगेशन पब्लिक और मीडिया प्रेशर में हुई है, और इसको प्रूव करने के लिए उन्हें दो मिनट भी नहीं लगेंगे। वो कहेंगे मेडिकल रिपोर्ट में तो रेप की पुष्टि हुई नहीं है, तो ये रेप के चार्जेस क्यों लगाए गए हैं। बात सिर्फ इतनी सी नहीं है, बहुत अच्छा काम गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया, इस केस को फास्ट ट्रैक कर दिया है। हो सकता है एक साल के अंदर अंदर हमें इसके नतीजे मिल जाएं और चारों के चार आरोपियों को फांसी की सज़ा मिल जाए। लेकिन ये मुद्दा इससे कहीं बड़ा है। आज तो एक ओपोजिशन पार्टी जिसको हमारी कमियों की, हमारे वीकनेसेस के बारे में पता है, उन्होंने वो यूज़ करके हमसे ये सब कुछ करवा लिया। लेकिन जो हमारे दुश्मन कंट्रीज़ है, जैसे कि चाइना है, अब आपको पता है चाइनीज़ कंपनी इंडिया में है, उनकी अच्छी खासी इन्फ्लुएंस है इंडिया के लोगों में, खासकर पॉलिटिकल पार्टीज़ में कुछ जिनके साथ उनका एमओयू साइन है, वो उनकी हेल्प लेके हम पे एक फिर से ऐसा ही कोई साइकोलॉजिकल वॉर स्टार्ट कर सकते हैं इंडिया के ऊपर, जो ट्रेडिशनल वॉर है उसको स्टार्ट करने से पहले। तो हमें इन सब चीज़ों से सावधान रहना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।